हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे चैनल varsha's tadka में बहुत बहुत स्वागत है। आज की रेसिपी बहुत ख़ास होने वाली है क्योंकि आज बन रहा है हमारे यहाँ पर पनीर, वो भी बहुत स्पेशल तरीके से, जो खाने में बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। तो चलिए देख लेते हैं हमने ये paneer ki sabji कैसे बनाई है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर मैंने लिया है 250 ग्राम के करीब पनीर, जिसको मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है। आप किसी भी शेप में पनीर को कट कर सकते हैं। अभी मैं पनीर को साइड में रख देती हूँ क्योंकि अभी मुझे इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सबसे पहले मैं इसकी ग्रेवी तैयार कर लेती हूँ। मैंने यहाँ पर लिया है एक बाउल और इसमें मैं एक कप डाल देती हूँ दही। फ्रेश दही का यूज़ करेंगे हम यहाँ पर, बिल्कुल भी खट्टी दही नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल फ्रेश दही आपको लेनी है। और दही को ना मैंने अच्छे से फेंट लिया है, उसके बाद ही इसका यूज़ किया है। उसके बाद इसमें आधा चम्मच मैंने डाली है देगी मिर्च, जो कि तीखी बिल्कुल भी नहीं होती है, लेकिन ये सब्जी में बहुत ही बढ़िया कलर देती है। और आधा चम्मच मैं यहाँ पर डाल देती हूँ हल्दी पाउडर। थोड़ा सा मैं यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ, लगभग एक चौथाई चम्मच के करीब। अगर आपको तीखा ज़्यादा पसंद है तो थोड़ा ज़्यादा भी आप इसमें मिर्ची डाल सकते हैं। और एक चम्मच यहाँ पर डाला है मैंने धनिया पाउडर। एक चौथाई चम्मच मैं यहाँ पे ले रही हूँ पुदीने का पाउडर। अगर आपके पास है तो आप डालिए, नहीं तो स्किप कर दीजिए, लेकिन इसका जो टेस्ट है वो बहुत बढ़िया आएगा। अगर आपके पास फ्रेश पुदीना है तो उसकी पत्तियों को आप थोड़ा सा क्रश करके भी डाल सकते हैं। एक चम्मच मैंने यहाँ पर डाला है किचन किंग का मसाला और एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पर काली मिर्च का यूज़ कर रहे हैं। अब थोड़ी सी हम इसमें डाल देते हैं कसूरी मेथी। इन सभी को ऐड करने के बाद दही को अच्छे से आपको मिक्स कर लेना है और 10 से 15 मिनट के लिए साइड में रख देना है ताकि मसाले अच्छे से फूल जाएं और जो इसका फ्लेवर है वो इन्हेंस होके आए। तो इसीलिए इस मिक्सचर को आपको 10 मिनट के लिए साइड में रख देना है। इतने हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। गैस पे मैंने रखी है एक कढ़ाई और इसमें हम डाल देते हैं ऑयल। जो भी आप ऑयल खाना पसंद करते हैं वही आप लीजिए। यहाँ पर मैं रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। दो चम्मच मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल डाला है और जब ये अच्छे से गर्म हो जाएगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा हींग। हींग डालने के बाद मैं इसमें डाल देती हूँ जीरा। एक चौथाई चम्मच जीरा डाला है, इसको अच्छे से चटकने देंगे। जीरा अच्छे से क्रैक होने के बाद में हम इसमें डाल देते हैं दो छोटी इलायची। अब यहाँ पर मैंने लिए हैं तीन बड़े साइज़ के टमाटर जिनको रफली चॉप किया हुआ है, इन्हें भी हम इसमें डाल देते हैं। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा। अब इसमें जाएगा एक चम्मच काला नमक, 10 से 12 काजू के टुकड़े।
इनको डालने के बाद आपको इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। अच्छे से इसको मिक्स करने के बाद ढककर पकाना है आपको पाँच मिनट के लिए, जिससे टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाए। पाँच मिनट के बाद आपको ढक्कन हटा देना है और इसको वापस से चला लेना है। अब ये देखिए टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो चुका है। अब हमें फ्लेम ऑफ कर देनी है और टमाटर को ठंडा कर लेना है। टमाटर को ठंडा करने के बाद ग्राइंडर जार में इसको चला लेना है, प्यूरी बना लेनी है आपको इसकी। ये देखिए टमाटर की हमने प्यूरी बना ली है। अब आपको क्या करना है, जिस कढ़ाई में आपने टमाटर फ्राई किए थे उसी कढ़ाई को आपको ले लेना है और इस प्यूरी को आपको कढ़ाई में डाल देना है। इस प्यूरी को आपको चार से पाँच मिनट के लिए पकाना है। जब तक ये जो ग्रेवी है वो तेल ना छोड़ने लगे तब तक इसको आपको फ्राई करना है। जब ये हल्का हल्का तेल छोड़ने लगेगी उसके बाद जो हमने ये दही वाला मिक्सचर तैयार किया था उसको डाल देते हैं। अब जो ये दही और मसाले वाला मिक्सचर है इसको भी बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है आपको, ताकि जो मसाले का टेस्ट है वो इन्हेंस होके आए, मसाले अच्छे से पक जाएं। अब जब ये ग्रेवी अच्छे से पक जाएगी उसके बाद आपको क्या करना है, आधा ग्लास के करीब इसमें पानी ऐड कर देना है। पानी डालने के बाद इस ग्रेवी को वापस से पका लेना है ताकि जो पानी है वो कच्चा ना रहे। अब देखिए जब ये इस तरीके से अच्छे से पक जाएगी उसके बाद इसमें आपको पनीर डाल देने हैं। पनीर क्यूब्स डालने के बाद इसको हल्के हाथों से चलाना है और एक से दो मिनट और पकाना है इसको। दोस्तों आज जो मैंने paneer ki sabji आप लोगों के साथ शेयर की है ये बहुत ही यूनिक तरीका है। अब देखिए जब सब्ज़ी हमारी बन जाएगी तो लास्ट में आपको थोड़ा सा गरम मसाला ऐड कर देना है और इसको वापस से चला लेना है। अब मैं यहाँ पर फ्लेम ऑफ कर देती हूँ। ये देख सकते हैं आप सब्ज़ी जो है हमारी बनकर तैयार है और इसका जो कलर है वो भी बहुत अच्छा आ रहा है और खाने में भी ये बहुत ज़्यादा अमेजिंग थी। सो गाइज़ एक बार इस तरीके से आप paneer ki sabji बनाकर देखिए और मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर ज़रूर बताना कैसी लगी आपको ये रेसिपी। सो गाइज़ उम्मीद है आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में।